Alaikum students, you are watching M. Ahmed Nazir channel Biology Part 2, Lecture number 2 and Chapter number 15 Homeostasis. आज जो है हमारा लेक्चर नंबर टू है Biology का पार्ट टू पार्ट टू का और Chapter नेम है Homeostasis. तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ which is feedback mechanism and control system. Last topic में हम लोगों ने Homeostasis के बारे में पढ़ा कि Homeostasis क्या है। ठीक है, उसमें हम लोगों ने हमेशा ये बात की है कि एक इंटरनल इन्वायरमेंट को मेंटेन रखना एक नैरो रेंज में, इसके बावजूद कि एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में चेंजेस या फ्लक्चुएशंस के बावजूद इंटरनल इन्वायरमेंट को मेंटेन रखना क्या कहलाता है, Homeostasis कहलाता है। अब ये Homeostasis, ये होम्योस्टेटिक रेगुलेशन होती कैसे, ये हम लोगों ने आज पढ़ना है। ठीक है, तो ये कैसे होती है, ये होती है कंट्रोल सिस्टम के अंडर। अब ये कंट्रोल सिस्टम क्या है, यहाँ पे एक लाइन मैंने लिखी है, control system acquired for homeostatic regulation, यानी कि अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म को होम्योस्टेटिक रेगुलेशन करनी है, अपना इंटरनल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है, किससे, fluctuations from the external environment से, तो उसे क्या चाहिए, एक कंट्रोल सिस्टम चाहिए जो क्या करे कि उसके इंटरनल एनवायरनमेंट को कंट्रोल करे और नैरो रेंज, ऐसी नैरो रेंज के अंदर रखे जिसमें जो है उसकी बॉडी जो है, बॉडी फंक्शनिंग बिल्कुल एक्यूरेटली और एफिशिएंटली कर सके। ठीक है, अब हम लोग पढ़ते हैं कि ये क्या है। It works on mechanism of physical control system. अच्छा, आपकी बुक में ये लाइन लिखी हुई है that it's works on mechanism of physical control system. इसका मतलब ये है कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जो कंट्रोल सिस्टम है वो बिल्कुल फिजिकल कंट्रोल सिस्टम की तरह है। कहते हैं जैसे हम फिज़िकली किसी चीज़ को मेंटेन करते हैं, ठीक है, अगर किसी नॉर्मल रूम में हम लोग टेम्परेचर मेंटेनेंस कर रहे हैं, उसके लिए जो तरीक़ाकार हम लोग यूज़ करते हैं फिज़िकली, बिल्कुल वैसे ही लिविंग ऑर्गेनिजम्स में भी होता है। ठीक है, आगे हम पढ़ते हैं इसकी कंपोनेंट्स के बारे में कि ये कंट्रोल सिस्टम किसके ऊपर रिलाई करता है, कौन से इससे कंपोनेंट्स हैं। तो हमारे पास यहाँ पे थ्री कंपोनेंट्स हैं। First one is receptor, receptor, second one is control center and the third one is effector. अब देखते हैं कि ये तीनों कंपोनेंट्स क्या हैं और तीनों कैसे वर्क करते हैं। अब यहाँ पे हम एक देख रहे हैं example of physical control system जिसमें ये तीनों कंपोनेंट्स यूज़ होंगे। रिसेप्टर क्या है बेटा, नाम से ही आप लोगों ने इसको जो है जज कर लेना है। रिसेप्टर मीन्स कि वो रिसीव कर रहा है कोई मैसेज, ठीक है, यानी कि सेंस कर रहा है, सेंसर है वो। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में होने वाला कोई भी चेंज जो रिसीव करता है और सेंस करता है उसको हम रिसेप्टर करते हैं, कहते हैं। इस एग्जाम्पल में रिसेप्टर क्या है, इस एग्जाम्पल में रिसेप्टर है सेंसर।
ठीक है, सेंसर। और अगर हम यहाँ पे टेम्परेचर की एग्जांपल ले रहे हैं तो इसमें सेंसर क्या होगा? थर्मोमीटर होगा। थर्मोमीटर ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि टेम्परेचर को सेंस करता है, ठीक है। तो यहाँ पे रिसेप्टर क्या है? थर्मोमीटर है। अब रिसेप्टर क्या कर रहा है? वो टेम्परेचर के चेंज को सेंस कर रहा है और सिग्नल दे रहा है। कहाँ पे सिग्नल्स कहाँ पहुँचा रहे हैं? control centre में। अब control centre का काम क्या है? control centre जज करता है कि हमारा सेट पॉइंट क्या है, यानी कि हमने किस रेंज में रहना है और हमारे आ, हमारे पास जो सिग्नल्स आ रहे हैं वो क्या हैं। फॉर एग्जांपल कि टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, इस चीज़ का सिग्नल control centre में गया, तो control centre ने उसके अकॉर्डिंगली जो है आगे इफेक्टर को ऑर्डर करना है कि वो कौन सी सिस्टम को ऑन करे। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे टेम्परेचर सेंस किया गया है कि टेम्परेचर ज़्यादा हो रहा है हमारे सेट पॉइंट से, तो control centre क्या करेगा उसको मेंटेन करने के लिए? वो इफेक्टर को ऑर्डर देगा कि कूलिंग यूनिट को ऑन कर दे। उससे क्या होगा? हमारा सेट पॉइंट मेंटेन रहेगा, ठीक है। इसी तरह से अगर सेंसर ये सेंस करा है कि टेम्परेचर लो जा रहा है, तो फिर control centre अपने सेट पॉइंट को मेंटेन करने के लिए क्या करेगा? स्विच ऑन हीटर। हम हीटर ऑन कर देंगे, जिससे क्या होगा, टेम्परेचर अगर एक्सटर्नल लो है लेकिन हम अपना टेम्परेचर मेंटेन करना चाह रहे हैं तो हम क्या करेंगे, हम हीटर ऑन करके अपना जो है ना टेम्परेचर मेंटेन कर लेंगे। सेम ये एक मैंने एग्जांपल दी थी आपको फिजिकल कंट्रोल सिस्टम की, जिसमें थर्मामीटर यूज़ किया था हमने, ठीक है। सेम इसी तरह का मैकेनिज्म जो है वो यूज़ होता है एंडोथर्मिक एनिमल्स में। एंडोथर्मिक एनिमल्स कौन से होते हैं? जो अपना इंटरनल टेम्परेचर मेंटेन रखते हैं, यानी कि एक आ, कोई एनिमल है वो किसी ऐसे एरिया में रह रहा है जहाँ पे टेम्परेचर बहुत लो होता है, तो वो अपना इंटरनल बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करके रखता है, ना कि बाकी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाए, ठीक है। तो ऐसे एनिमल्स को हम क्या कहते हैं? Endothermic animals. मैकेनिज्म। अब feedback mechanism क्या है? ये है detection of change and signalling for effectors response to control system. क्या करता है? डिटेक्ट करता है फर्स्टली चेंज को, कि हमारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में कोई चेंज आया, उसको डिटेक्ट करना, फिर उसको सिग्नल, ठीक है, ये सिग्नल लेके जाना कंट्रोल सिस्टम तक, और कंट्रोल सिस्टम क्या करता है, आगे से इफेक्टर्स का रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करता है। सही हो गया। ये वही एग्जैक्टली वही चीज़ है जो हम लोगों ने ऊपर पढ़ी है कि रिसेप्टर्स क्या करते हैं, रिसीव करते हैं, सिग्नल देते हैं control centre को, और control centre क्या करता है, आगे से रिस्पॉन्स करता है आ, उसके अकॉर्डिंगली।
यही एक्चुअली फीडबैक मैकेनिज्म है। अब यहाँ पे एक एग्जांपल है हमारे पास, एक टर्म है नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म की जो आपकी बुक में यूज़ हुई हुई है। इसी तरह से पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म भी होता है, लेकिन आपकी बुक में सिर्फ नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म की बात की गई है। क्यों? क्योंकि मोस्टली नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म होता है, ठीक है। अब नेगेटिव फीडबैक क्या है? Inverse effector's response to change in external environment. आपने नेगेटिव फीडबैक को ना हमेशा ऑपोजिट से याद रखना है, यानी कि क्या होता है, जैसे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में जो भी चेंज है उससे उल्टा रिस्पॉन्स इफेक्टर प्रोड्यूस करे। जैसे कि एग्जांपल देखिए, cooling effector's response to warmth in external environment, यानी कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में टेम्परेचर हाई हो रहा है तो इफेक्टर का रिस्पॉन्स क्या होगा? कूलिंग, यानी कि वार्मथ का ऑपोजिट क्या है? कूलिंग। तो उसके ऑपोजिट रिस्पॉन्स करना, इनवर्स इफेक्टर्स रिस्पॉन्स को हम क्या कहते हैं? नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म, यानी कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में होने वाले चेंज के रिस्पॉन्स में उसकी ऑपोजिट चीज़ को प्रोड्यूस करना, इसको हम क्या कहते हैं? Negative feedback mechanism. I hope कि ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ आ गया हो। बहुत इजी था और छोटा सा टॉपिक था। टॉपिक जो है हम लोग पढ़ेंगे लेक्चर नंबर थ्री में। और अभी तक अगर आप लोगों ने M Ahmad Nazeer चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसको काइंडली सब्सक्राइब कर लें और लेक्चर जो भी आपको पढ़ाया जाता है उसको अच्छे से प्रिपेयर करें। कोई क्वेश्चन हो तो उसके लिए आप कमेंट्स कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इन वीडियोस को शेयर भी करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।